हम कटर इमानदार और देश भक्त लोग हैं, हम लोग ब्रश्टाचार को देश के साथ गद्दारी मानते हैं, सर कटा सकते हैं, वो ब्रश्टाचार नहीं करेंगे, देश के साथ कभी गद्दारी नहीं कर सकते हैं अभी कुछ दिन पहले पूरे देश ने देखा किस तरह हमने पंजाब में अपने ही एक मंत्री को खुद बखुद बर्खास्त करके जेल वेज दिया। किसी को उनके प्रश्चाचार का नहीं पता था। ना मीडिया को ना विपक्ष को किसी को नहीं पता था। हम चाते तो पूरा मामला दबा सकते थे। लेकिन हमने ऐसा नहीं किया। हम देश के साथ गदारी नहीं कर सकते। हम अपनी आत्मा का सौधा नहीं करते। 2015 में भी एक ऐसा ही वाक्या हुआ था। जब मैंने खुद बखुद अपने खाद्य मंत्री को बर्खास्त करके सीबै को सौध दिया था। तब भी किसी को नहीं पता था। तब भी हम चाते तो केस को दबा सकते थे। लेकिन हमने ऐसा नहीं किया। देश तो क्या। पूरी दुनिया ने भी राजनीती में इस तरकी इमानदारी नहीं देखिया। जिस दिन पंजाब के हमारे मंत्री को हमने जेल भेजा। बहुत लोगों के फोन आये। लोग भावु को रहे थे। बूल रहे थे सर, हमने कभी नहीं सोचा था कि अपने इस जीवन में इस तरकी मानदारी देखेंगे। मैंने सतेंद्री जैन के सारे कागज खुद देखें हैं। पढ़ा लिखा आदमियों। कानून की भी बहुत समझ है। इनके उपर लगाए गए सारे आरोप फरजी हैं। पूरा का पूरा मामला फरजी है। किवल राजनीती की वज़े से उन्हें गिरफतार किया गया है। अगर उनके मामले में एक परसेंट की भी सच्चाई होती। तो मैं खुदी कब का उनके खिलाफ सक्ट एक्शन दे चुका होता। इन्होंने हमारे कई MLA's पे कई-कई जूटे केस किये। सारे कोट से छूट के वापस आगए। अंत में तो सच्चाई की जीत होती है। मेरे उपर भी इन्होंने नह जाने कितने केस किये। मेरे उपर इन्होंने कितनी बार रेड करवाई। कुछ नहीं मिला। अंत में तो सतिंद्र जहन जी भी छूट जाएंगे। हमारी पार्टी भगत सिंग के आदर्शों पे चलने वाली पार्टी है। भगत सिंग देश के लिए और सच्चाई के लिए शहीद हो गए। देश के लिए समाज के लिए जेल जाना दूशन नहीं होता। दूशन होता है। और आम आदमी पार्टी का एक एक कारिकरता समझता है कि आम आदमी पार्टी में रहना है तो हमेशा जेल जाने के लिए और अपनी जान कुर्बान करने के लिए तयार रहना होगा सतेंद्र जैन देश भक्त है, कट्टर इमानदार है, बेहत साहसी है ऐसी जेलें उनके साहस और जजबे को और मजबूत करेंगी मैं समझ सकता हूँ उनकी पत्नी और उनके बच्चों पे इस वक्त क्या गुजर रही होगी मैं उनने कहना चाहता हूँ भाबी जी आपके पती बेहत सासी है, बच्चों आपके पिता बेहत सासी है उन्होंने पूरी दुनिया को महला क्लिनिक का मॉडल दिया है उन्होंने पूरे देश को एक बेहत शानदार स्वास्थे का मॉडल दिया है जहां सब का इलाज फ्री होता है उन सब करोडों लोगों की दुआएं उनके साथ हैं जिनका उन्होंने फ्री में इलाज करवाया है ऐसे शक्स पे पूरे देश को गर्व है भगवान उनके साथ है जैहिंत